नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग कक्षा नौ के विज्ञान विषय के अंतर्गत कार्य और ऊर्जा नामक पाठ से कार्य के विषय में अध्ययन करेंगे। कार्य क्या है, किसे कहते हैं और इसकी अवधारणा क्या है, आज इसकी स्पष्टता का पूरा प्रयास करेंगे। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि कार्य किसे कहते हैं। बच्चों, आप सभी अगर एक उदाहरण लें कि दिन की शुरुआत कैसे करते हैं। सुबह सो के उठते हैं और उठने के बाद पहले दिनचर्या से निवृत्त होते हैं, फिर कपड़े उपड़े पहनते हैं, नाश्ता किया, अगर विद्यालय जाना है तो विद्यालय चले गए, कहीं घूमने जाना है तो वहाँ चले गए, खेलने जाना है तो वहाँ चले गए, फिर खेला वहाँ पे, वापस घर को आए, घर आने के पश्चात फिर आप आगे बढ़ते हैं, कुछ अगला कार्य करते हैं। आप लोग पढ़ाई भी करते होंगे, बैठ के जो नियमित आपकी दिनचर्या होगी उस वक्त आप पढ़ाई करते हैं। पढ़ाई किया, फिर उठ गए वहाँ से, खाना खाने का भूख लगा तो खाना खा लिया, पानी पिया, फिर आप कहीं चले गए घूमने खेलने छत पर या जो भी है, आप दिन भर जो भी कार्य करते हैं, फिर रात में आप जब सोने का समय होता है आप सो जाते हैं। इस बीच में आप टीवी भी देखते हैं, बातचीत भी करते हैं, ये सारे कार्य हम आप करते हैं एक दिन भर अपने चौबीस घंटे में। अब अगर देखा जाए तो हम साधारण बोलचाल में भाषा में कहेंगे हमने दिन भर काम किया है, हम उठे हैं तब से काम ही कर रहे हैं, विद्यालय गए, खेले कूदे, खाना खाए, टीवी देखे, सब काम कर रहे हैं, बातचीत किया, पढ़ाई किया, ये सारा ही काम हम लोगों ने किया। तो ये जिसे हम काम कहते हैं कि सुबह से उठकर और सोने तक जो हम लोग कार्य कर रहे हैं उसे हम काम कर रहे हैं, सब कुछ काम में आता है। क्या वास्तव में वह कार्य है क्या? विज्ञान क्या उसको कार्य की श्रेणी के अंतर्गत रखता है क्या? और अगर रख नहीं रखता तो क्या कारण है कि उसे कार्य नहीं मानता है विज्ञान? तो मतलब जब हम बात कर रहे हैं, अभी मैं आपसे बात कर रहा हूं, तो क्या कोई कार्य हो रहा है क्या? आइए देखते हैं, इस चित्र के माध्यम से हम समझने का प्रयास करते हैं। बच्चों, आपके स्क्रीन पे एक चित्र दिख रहा होगा जिसमें एक व्यक्ति दौड़ रहा है। जो पहला चित्र है उसमें एक व्यक्ति दौड़ दौड़ रहा है और दूसरे चित्र में देखें तो आप पाएंगे एक पार्क का सीन है जिसमें बहुत से बच्चे खेल रहे हैं। तो अभी यहाँ जो एक दूसरा चित्र आप देख रहे हैं इसमें दो बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। अच्छा, फुटबॉल तो आप सबने खेला होगा, आपको बड़ा पसंदीदा खेल होगा फुटबॉल। तो यहाँ देखना है, फुटबॉल खेल रहे हैं बच्चे, फुटबॉल पे जोर लगा के पैर से किक मारते हैं और बॉल दूर चली जाती है। तो जब फुटबॉल आपने खेला और पैर से किक मारा और बॉल दूर चली गई, तो यहाँ आपने क्या किया फुटबॉल खेलने के दौरान? पूरी अगर चीज़ों को समझने का प्रयास करें तो एक खिलाड़ी फुटबॉल का क्या होता है, दौड़ के फुटबॉल के पास आता है, फिर फुटबॉल को मनचाही दिशा में जिधर उसको मारना है या गोल करना है उस ओर पैर से जोर से किक मारता है, यानी फुटबॉल पे बल लगाता है और फिर फुटबॉल जिधर बल की दिशा थी उस तरफ फुटबॉल चली जाती है।
तो ये जो फुटबॉल का काम हुआ, ये अपने हम आप सभी दैनिक जीवन में खेलते हैं और देखते हैं, टीवी पे भी आपने देखा होगा, दूर दूर तक गेंद चली जाती है फुटबॉल की। अगला एक और चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। अभी यहाँ देखें, हम आप सभी व्यायाम करते हैं, जिम जाते हैं या पार्क में जाते हैं। व्यायाम के दौरान हम क्या करते हैं, भारी वजनों को अपने शारीरिक क्षमता के अनुसार उठाते हैं। जैसे चित्र एक में आप देख रहे हैं कि एक व्यक्ति जो है वजन को उठा रहा है, नीचे से ऊपर वजन उठाता है, फिर उसको वापस नीचे करता है और बार बार यह प्रक्रिया करता है, जिससे उसके मांसपेशियां और सुदृढ़ होती हैं। इसे कसरत या व्यायाम कहते हैं। तो ये व्यायाम कर रहा है। दूसरे वाले बगल में जो चित्र बना है उसको देखें, एक व्यक्ति है, वो पहले एक भारी सा पत्थर उठाता है धीरे धीरे और पत्थर को उठा करके वो एक निश्चित स्थिति में दूसरी स्थिति में ला करके उस खंबे का जो पिलर बना है उसके ऊपर रख देता है। यानी पहले प्रारंभिक अवस्था में पत्थर कहाँ था और बाद वाली अवस्था में पत्थर कहाँ पे आ गया है, ये आप देख सकते हैं। अभी जो ये आपने दो चार चित्र देखे, इन दोनों चित्रों में देखा कि जहाँ बच्चे पार्क में खेल रहे हैं, एक व्यक्ति दौड़ रहा है, एक दो बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, एक व्यक्ति कसरत कर रहा है, एक व्यक्ति भारी पत्थर के गोले को उठा के रख रहा है। यह कार्य हम आप सबने देखा चित्रों के माध्यम से जो किया जा रहा है व्यक्ति के द्वारा, और इसी प्रकार कार्य हम करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे इन सभी जो भी चित्र आपने देखा, इसमें जो वस्तु है उसके स्थान में परिवर्तन हो रहा है। जैसे जब व्यक्ति दौड़ रहा है तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक नियमित समय पर अपने स्थान में परिवर्तन करता चल रहा है। जिस स्पीड से, जिस गति से वह दौड़ रहा है, उस गति के अनुसार उसके स्थान में परिवर्तन होता रहा है। हम आप भी दौड़ते हैं, किसी निश्चित जगह जाना होता है, दौड़ के वहाँ पहुँच जाते हैं। तो जब जहाँ दौड़ के पहुँचे वह स्थान और जहाँ से दौड़ना शुरू किया था वह स्थान, दोनों के बीच में अंतर होता है। तो यह जो अंतर होता है, और जब अच्छा आप जब ने दौड़ा, आप जब दौड़ लगाते हैं तो बल की आवश्यकता होती है, बल लगा के हम दौड़ते हैं जिस ओर हम दौड़ना चाहते हैं। ठीक ऐसे ही आपने देखा पार्क वाले सीन में जहाँ कुछ बच्चे खेल रहे थे, बच्चे उछल कूद रहे हैं, कुछ बच्चे ऊपर से सड़क के नीचे आ रहे हैं, कुछ सीसा का खेल खेल रहे हैं, बैलेंस वाला खेल खेल रहे हैं, कुछ फुटबॉल खेल रहे थे। इन सब में भी आपने देखा कि वस्तु के स्थान में परिवर्तन हो रहा है, और यह जो परिवर्तन वस्तु के स्थान में हो रहा है वो आप पाएंगे बल लगाने की वजह से हो रहा है। और बल जब लग रहा है तो वस्तु बल की दिशा में ही जा रही है, विपरीत नहीं। जिस ओर बल लगाया जा रहा है वस्तु उसी ओर बल की दिशा की ओर ही जा रही है, गति कर रही है। तो आप पाएंगे कि अब यहाँ पर यह जो आपने चारों चित्र, पांच चित्रों को देखा आपने, अब उसको अपने दैनिक जीवन में लें। हम जब सुबह उठते हैं तो बेड से हम उठे और उठ करके चले, तो हमने बेड वाले स्थान को छोड़ दिया, हमारे स्थान में परिवर्तन हो गया। अब हम जहां भी जाएंगे वहां तक जाने में एक दूरी हमने तय की, हम विस्थापित हो गए। प्रारंभिक अवस्था जो हम बेड पे थे वहां से हम परिवर्तित स्थान परिवर्तित करके टीवी देखने के लिए हॉल में चले गए, मान लिया आपके घर में तो हॉल में गए। तो अब हम बेड वाले अपने बेडरूम्स के बेड की अवस्था से उठ करके हॉल पे चले गए हैं। यह जो विस्थापित हुए हैं हम, इसके लिए हमने शारीरिक बल लगाए, हम उठे, खड़े हुए और हॉल तक गए, इसमें बल का प्रयोग किया गया शरीर के द्वारा। इसी प्रकार जब हम फुटबॉल खेलने गए, साइकिल हम चलाते हैं, साइकिल चलाने के बाद बल लगाना पड़ता है पैर से, और फिर जिधर हम चाहते हैं उस पर हैंडल घुमाते हैं बल से, और वो हैंडल और साइकिल दोनों बल की दिशा में चल देते हैं। आपने देखा होगा कि आप जब पैडल मारते हैं साइकिल पे, पैडलिंग करते हैं, तो साइकिल आगे की ओर जाती है, यानी साइकिल पर आगे की दिशा की ओर बल लगाया जाता है। तो यहाँ अब आप देखिए कि इन सभी चित्रों में मैंने जैसे पहले कहा कि स्थान परिवर्तित हो रहा है, और स्थान परिवर्तन का प्रमुख कारण है वस्तु पर लगाया गया बल। फुटबॉल को किक मारते हैं, वस्तु पर पैर से हम बल लगाते हैं और चलाता है। क्रिकेट खेलते हैं, गेंद को बैट से मारते हैं तो बल लगाते हैं हम। ये सारी प्रक्रियाओं में बल के द्वारा एक वस्तु की स्थिति में बल की दिशा में परिवर्तन कर दिया जाता है, यानी वस्तु प्रारंभिक स्थिति में जहां थी वहां से परिवर्तित होकर दूसरी अवस्था में आ जाती है। और यह स्थान परिवर्तन का जो कारण है वह बल है, और यह परिवर्तन बल की दिशा में होता है। तो ये जो बल की दिशा में परिवर्तन हुआ, विज्ञान इसी को कार्य मानता है। यानी विज्ञान के अनुसार बल लगाकर किसी वस्तु पर बल आरोपित करके, बल लगा करके बल की दिशा में वस्तु में किए गए स्थान परिवर्तन को हम कार्य कहते हैं। अगर स्थान परिवर्तन नहीं हो रहा है तो वहाँ कार्य नहीं हो रहा है, विस्थापन नहीं हो रहा है तो कार्य नहीं हो रहा है। यानी बल के लिए अब आप देखते हैं, एक चित्र के माध्यम से समझते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि एक महिला ट्रॉली में सामान ली है, एक व्यक्ति पत्थर को ढकेल रहा है बड़े से, एक व्यक्ति लकड़ी के लट्ठे को खींच रहा है और एक व्यक्ति गाड़ी में लट्ठों को रख के ले जा रहा है। आप देखेंगे सभी प्रकार के जो कार्य किए जा रहे हैं सब में बल की आवश्यकता हो रही है। और आप ये भी देखेंगे कि बल जिस दिशा में लगाया जा रहा है, यानी जिधर हम चाहते हैं वस्तु को स्थानांतरित करना, बल उधर लग रहा है और वस्तु उस ओर ही स्थानांतरित होनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो वह कार्य की श्रेणी में आता है विज्ञान के अनुसार। विज्ञान उसे ही कार्य मानता है जिसमें बल लगा के विस्थापित किया जाए वस्तु को। इस चित्र में आप देखें कि यहाँ पे जो दूसरा चित्र है जिसमें एक व्यक्ति बड़े से पत्थर को ढकेल रहा है, पत्थर पे बल लगाया जा रहा है, पत्थर को आगे ढकेला जा रहा है। अगर पत्थर ढकेल दिया जाता है इस व्यक्ति के द्वारा तो वहां पे कार्य माना जाएगा। अब जहां तक वस्तु विस्थापित होकर उस बल के द्वारा जाएगी वो विस्थापन ले लिया जाएगा, तो बल लगाया गया, वस्तु विस्थापित हो गई, मूल स्थान से परिवर्तित हो गई। और अगर इस यह व्यक्ति दिन भर कार्य करता है और ये जो पत्थर है टस से मस नहीं होता, यानी थोड़ा भी नहीं हिलता है, पर स्थान परिवर्तित नहीं होता है, तो बच्चों यह पूरा प्रयास कार्य की श्रेणी में नहीं आता है। यानी कि दिन भर मेहनत इस व्यक्ति ने किया पत्थर को ढकेलने का, मगर पत्थर अगर नहीं वहां से विस्थापित होता है अपने मूल स्थान से, तो विज्ञान इसे कार्य की श्रेणी में नहीं मानता है। जबकि आप दिन भर कार्य लगे रहे, थक गए दिन भर, परंतु अगर स्थान वस्तु का परिवर्तित नहीं हुआ तो वह कार्य की श्रेणी में नहीं आएगा। दूसरा एक और नीचे आप इसमें चित्र देख रहे हैं कि एक व्यक्ति लट्ठे को खींच रहा है। अब अगर रस्सी से वो लट्ठे को खींच के मनचाही जगह पर ले गया, वस्तु के स्थान में परिवर्तित हुआ, बल लगाया गया।
अब ये हो गया तो ठीक है, ये कार्य की श्रेणी में आएगा, और अगर ये लट्ठा वहां से हिलता नहीं है तो यह कार्य की श्रेणी में नहीं आएगा। यही बात नीचे जो चौथा वाला चित्र है इस पर भी लागू होती है। तो यहाँ हम देखते हैं बच्चों कि कार्य की परिभाषा क्या होगी। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे लिखा है कि कार्य बल तथा विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। अर्थात किसी वस्तु पर लगने वाला बल, वह बल जो कार्य करता है वह बल के परिमाण तथा बल की दिशा में चली गई दूरी के गुणनफल के बराबर होता है, उसे कार्य करते हैं। यानी आप देखेंगे कि कार्य के लिए दो दशाओं का होना अति अनिवार्य है। पहला कि वस्तु पर कोई बल आरोपित होना चाहिए, लगना चाहिए, और, और दूसरा कि उसकी वजह से वस्तु विस्थापित होनी चाहिए। अगर इन दोनों ही दशाओं में कोई एक स्थिति लागू नहीं हो पा रही है, फॉलो नहीं हो रही है, तो उस अवस्था में कार्य नहीं माना जाएगा। यानी आपने बल लगाया, वस्तु विस्थापित होती है, तो वह जो है हम देखेंगे कि कार्य की श्रेणी में आता है, अन्यथा नहीं आता है। अब आप सोचें कि आप दिन भर कोई व्यक्ति अपने सिर पे एक बैग लेके, भारी बैग लेकर के खड़ा है, भारी बैग लेके खड़ा है, हिल डुल नहीं रहा है, यानी स्थान परिवर्तन नहीं हो पा रहा है। तो स्थान परिवर्तन नहीं हुआ, बल उसने लगाया, भारी बोझ सिर पर लिए हुए है, परंतु थक गया वो और स्थान परिवर्तित नहीं करने की वजह से यह उसका पूरा प्रयास कार्य की श्रेणी में नहीं आएगा, जैसा विज्ञान हमें बताता है। आगे हम और एक चित्र के माध्यम से देखते हैं कि कार्य को कैसे प्राप्त करेंगे, कैसे प्राप्त किया जा सकता है सूत्र के माध्यम से। तो यहाँ आप देखेंगे कि किया गया कार्य, यानी जो भी कार्य आपने किया है उसे, जैसे हमने पहले वाले चित्र में देखा था कि कार्य बल और विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है, यानी जितना बल लगा और वस्तु कितनी दूर विस्थापित हो गई वह दूरी इसमें रख लेते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं आपके इस चित्र में कि कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन। इसको अगर हम सूत्र के माध्यम से देखें तो W यानी वर्क, या W का वर्क जो है, W जो है कार्य को प्रतीक चिन्ह है, और बल फोर्स F जो है बल का प्रतीक चिन्ह है, और विस्थापन डिस्प्लेसमेंट जिसको बोलते हैं उसके लिए S का प्रयोग किया गया है। तो W बराबर F इंटू एस या F गुणे S बोलते हैं, यानी बल और विस्थापन के गुणनफल को कार्य बोला जाता है, ये बराबर होता है। अब कार्य का मात्रक क्या होता है, तो आप जानते हैं कि बल का मात्रक न्यूटन और विस्थापन यानी दूरी का मात्रक मीटर होता है। तो न्यूटन इंटू मीटर या इसको जूल भी कहते हैं। तो कार्य का मात्रक जूल या न्यूटन मीटर होता है। अब इस चित्र में बच्चों आप देख रहे हैं जैसे टेबल है, टेबल पे एक ईंट रखी हुई है, तो जो व्हाइट कलर का ईंट आप देख रहे हैं और एक पिंक कलर का ईंट है, गुलाबी रंग का। तो जो व्हाइट कलर का इंक है, ईंट है, यह ईंट उस पिंक वाले जो ईंट की पूर्व अवस्था है, यानी दोनों एक ही ईंट है। जो व्हाइट कलर का ईंट है आप देख रहे हैं वह पिंक वाले ईंट की पूर्व अवस्था है, यानी पहले वो पिंक कलर का ईंट उस व्हाइट वाले जगह पे था। आप देख रहे हैं यफ लिखा है, उसके आगे एक तीर बना है, यानी उधर से बल लगाया गया। बल की दिशा देखिए कि वो पीछे से उस ईंट को ढकेलता है, कोई बल लगता है जो उस ईंट को ढकेलता है और ईंट अपनी प्रारंभिक अवस्था से नई अवस्था जो आप देख रहे हैं पिंक कलर का ईंट जहाँ पे है वो नई अवस्था आ गई। बल लगाते रहने से वह ईंट उतनी दूर आ गई, जिसको एस के नाम से दिखाया गया है। आप देख रहे हैं चित्र में तीर बना के दिखाया गया है कि यस कितनी दूर है, मूल अवस्था वहां से शुरू होता है और कहां पे समाप्त होता है। इतनी दूर विस्थापित हो गया यह ईंट, अर्थात यहाँ पर कार्य किया गया, यानी ईंट पे जो आपने बल लगाया और बल लगा करके वह ईंट जो है अपने मूल स्थान से परिवर्तित होकर नए स्थान पे पहुंच गई। तो यहाँ पर आप देखेंगे विस्थापित हो गई है वह ईंट, यहाँ कार्य माना जाएगा। यह विज्ञान के अनुसार कार्य की श्रेणी में आता है और इसको प्राप्त करने का जो सूत्र है आप देख सकते हैं W बराबर F गुणे S। तो बच्चों यहाँ आप देखेंगे, इसको और सरल रूप से कहें, यानी अगर आपके पास कोई पेन है, किताब है, अगल बगल जहाँ बैठे हैं पढ़ रहे हैं, उस पुस्तक को उठाइए और उठा करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर ऐसे रख दीजिए, ये आपने कार्य कर लिया। यानी पुस्तक का मूल स्थान कहाँ था, वहाँ से आपने उसको उठाया और उसको उठा के दूसरे स्थान पर रख दिया। उठाने में आपने बल लगाया, उठा करके उस बल बल के कारण बल की दिशा में जिधर आप ले जाना चाहेंगे उधर उस किताब को ला के रख देते हैं, तो नया स्थान और पुराना स्थान, इसमें ये विस्थापित हो गया पुस्तक यहाँ से यहाँ तक। तो ये जो दूरी है ये विस्थापन है और इस विस्थापन का कारण बना बल, और पुस्तक किस ओर गई, जिस ओर बल लगाया गया, यानी बल लगा के वस्तु के स्थान में परिवर्तन किया गया है। यह कार्य की श्रेणी में आता है। इस प्रकार आप सोचें कि हर एक कार्य जिसमें विस्थापन होता है और बल लगता है आपके कार्य के श्रेणी में आता है। अब आप दिन भर सोच के देखें कि कब कब मैं कौन कौन सा ऐसा कार्य करता हूं जो कार्य के श्रेणी में आता है, जैसा कि विज्ञान हमें बताता है, जिसमें बल भी आरोपित होता है और वस्तु विस्थापित भी होती है। जैसे एक जगह से उठ के दूसरी जगह तक चलना, पूरा अभी पूर्व के चित्रों में आपने देखा कि दैनिक जीवन के जो कार्य थे वो किस प्रकार से किए जा रहे थे, जो कार्य के अंतर्गत आते हैं। बच्चों अभी हम क्या करते हैं, एक थोड़ा सा अभ्यास प्रश्न करते हैं कि अब कार्य को पता कैसे करेंगे कितना कार्य किया गया। आपने देखा कि कार्य को प्राप्त करने का सूत्र क्या था, बल गुणे विस्थापन, यानी F गुणे S। तो यहाँ देखते हैं एक अभ्यास सवाल के द्वारा प्रश्न के माध्यम से कि अगर हम कोई कार्य करते हैं तो हम कितना कार्य किए कैसे ज्ञात करेंगे। तो कार्य ज्ञात करने का एक हम प्रश्न के माध्यम से अभ्यास करके देखते हैं। आइए आपके अगले चित्र से। अब जो चित्र आपने पहले देखा था बच्चों, जिसमें ईंट अभी हम विस्थापित कर रहे थे, मान लीजिए कि इस चित्र में F बराबर एक न्यूटन, यानी बल जो है एक न्यूटन का बल उस पर लगाया जाता है, और जो विस्थापित की गई दूरी है माना एक मीटर की है, यानी S बराबर एक मीटर। आपने एक न्यूटन का बल लगाया उस ईंट पे, पीछे से उसको ढकेला एक न्यूटन का बल लगा के, और वस्तु उस बल के वजह से अपने मूल स्थान से एक मीटर दूर चली गई, एक मीटर दूर विस्थापित हो गई। तो किया गया कार्य कितना होगा? हम जानते हैं कि W यानी वर्क बराबर जो फार्मूला होता है F गुणे S, यानी बल गुणे विस्थापन। यहाँ एक न्यूटन का बल लगाया गया है और एक मीटर विस्थापित हुई है, इन दोनों का गुणा कर देंगे तो आप पाएंगे कि W बराबर एक न्यूटन मीटर या एक जूल इसको कहते हैं। जब मैं कहा कार्य का मात्रक न्यूटन मीटर या जूल होता है तो वर्क काम कितना किया गया, एक जूल। इसी प्रकार जितना हम बल लगाते हैं और वस्तु जितनी दूर विस्थापित होती है, उस दूरी को माप लें और कितना बल लगाया यह माप लें हम, तो हम प्राप्त कर सकते हैं कि हमारे द्वारा कितना कार्य किया गया। आइए अब एक अन्य चित्र के माध्यम से कार्य की और अवधारणा को स्पष्ट करने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ एक स्थिति है। अभी आपने पूर्व की स्थिति में देखा था कि ईंट को पीछे से ढकेला जा रहा था, ठीक है। यहाँ देखें, यहाँ वस्तु का विस्थापन और बल दोनों एक ही दिशा में है, यानी इस चित्र में देख रहे हैं एक बालिका जो इस गाड़ी को खींच रही है, वो जिस ओर खींच रही है वस्तु भी उसी ओर जा रही है, यानी बल और वस्तु का विस्थापन दोनों एक ही दिशा में हो रहा है। यानी जिसको हम खींचना कहते हैं, जब किसी चीज़ को खींचते हैं अपनी ओर, यानी बल की ओर खींचते हैं, इस कार्य में बल ने जो कार्य किया उसे धनात्मक कार्य माना जाता है। यहाँ पर जो सूत्र है कार्य को ज्ञात करने का वो वही रहेगा, W बराबर F गुणे S, यानी बल गुणे विस्थापन। दोनों एक ही दिशा में है, बल भी और वस्तु का विस्थापन भी दोनों एक ही दिशा में चल रहा है। आगे दूसरी स्थिति पर चर्चा करते हैं। अब स्थिति दो देखें कि एक वस्तु एक समान वेग से एक दिशा में गति कर रही है, ठीक है, और उस पर एक विपरीत दिशा में एक बल F लगाया जाता है। इसका मतलब बच्चों कि एक वस्तु जो है गति कर रही है एक दिशा में और सामने से उस पर एक बल लगा के उसको रोका जाता है। जब हम सामने से किसी चीज़ को रोकते हैं, कोई हमारे सामने से कोई गाड़ी या कोई वस्तु जो चलायमान अवस्था में है, गतिमान है, हमारी ओर आ रही है और हम उसको रोकें हाथ से अपने, तो यह इस प्रकार की बात की जा रही है कि सामने से आती हुई किसी वस्तु को रोकना, तो उस पर बल लगाया जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि माना कि वस्तु अब अब जो आपने जो बल लगाया वो बल लगाते लगाते धीरे धीरे वस्तु की गति में भी कमी आएगी और वो कमी धीरे धीरे होते होते वस्तु एक स्थान पर रुक गई। तो जितने जब से आपने बल लगाया और जितनी दूर में वस्तु रुकी, माना कि वह एस दूरी तय करके वस्तु रुक गई। तो ऐसी स्थिति में जो आपने बल लगाया वह बल के द्वारा किए गए कार्य को ऋणात्मक कार्य माना जाता है। तो यहाँ पर W बराबर F गुणे ऋण चिन्ह लगा के S लिखते हैं, यानी निगेटिव S माइनस S करते हैं या माइनस F इंटू एस करते हैं, यानी W बराबर माइनस F इंटू एस। अब इसका जो गुणनफल होगा वह हमारे द्वारा किया गया कार्य होगा, यानी सामने से आ रही ऑब्जेक्ट को उसके विपरीत दिशा में जब हम बल लगा के रोकते हैं तो यहाँ पर बल द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक माना जाता है। आइए कुछ और उदाहरणों की ओर चलते हैं और और समझने का प्रयास करते हैं कि कार्य किन अवस्थाओं में और घटित होता है। यहाँ आप इस चित्र में देखिए, जैसा मैंने पहले चर्चा किया है आपसे कि एक व्यक्ति इस चित्र में देख रहे हैं, पहले वाले चित्र में जो चित्र ए है, इसमें क्या करता है, एक अटैची या सूटकेस कह लें, एक बैग, उसने उसको उठाया है। यहाँ एफ की दिशा ऊपर की ओर, तीर दिख रहा है ऊपर की ओर, ठीक है। तो आप किसी चीज़ को उठाते हैं, अब उठा करके वो व्यक्ति वहीं खड़ा है, कोई भी डिस्प्लेसमेंट उसके शरीर में या बैग में नहीं हो रहा है, वो बस वहीं तक वहां पे खड़ा है, ठीक है। तो एक बार जब उसने उठा के वहां पे रख लिया तो वहाँ तक तो उसने कार्य किया, जमीन से उस वस्तु के स्थान में परिवर्तन हो गया, परंतु अगर वो वहाँ लेके वैसे ही खड़ा है और मूव नहीं हो रहा है, वो बैग अगर वहीं पर है, तो एक अवस्था मानिए कि वस्तु वहीं पे खड़ा है, व्यक्ति भी वहीं पे खड़ा है, तो यहाँ पे फिर उसको कोई भी कार्य की श्रेणी के अंतर्गत इसे नहीं माना जाएगा, क्योंकि दोनों ही चीज़ें समान रूप से वहाँ पर एक ही जगह पे स्थिर हैं, वस्तु के स्थान में परिवर्तन नहीं हुआ। अब ज़मीन से आपने जितने दूर उठाया उतने दूर का विस्थापन यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कितना मीटर कितना इंच आपने उसको विस्थापित किया मूल स्थान से, यह कार्य में आएगा। और बाकी जो शरीर वहीं पर खड़ा, अगर इस स्थिति को प्रारंभिक अवस्था माना जाए कि व्यक्ति बैग लेकर खड़ा है तो इसे और थोड़ा भी गति उसमें मूवमेंट नहीं हो रही है, तो यह कार्य की श्रेणी में नहीं आएगा। वहीं दूसरे जो बी चित्र है उसमें देखें, एक व्यक्ति ने वो बैग को लिया है, अब वो जा रहा है, किस ओर जा रहा है, जिस ओर उसको जाना है, तो बल लगा के वो चल रहा है, चूँकि हम चलते हैं तो बल की आवश्यकता पड़ती है, तो जिधर जा रहा है उस ओर ही बल है, बल की दिशा में वो चल रहा है जिस ओर उसको जाना है, और बैग भी साथ में लिए हुए है। तो यहाँ बैग को उठाया है, जो फोर्स लगाया ऊपर की तरफ और बल लग रहा है सामने की तरफ, तो इस तरह से आप देखेंगे बल जो आरोपित हो रहा है उस व्यक्ति के शरीर पे कि एक बैग को उठाने में और एक सामने चलने में, तो बैग को उठा के एक दिशा में वो जब चल रहा है, ये भी डिस्प्लेसमेंट है। यहाँ पे हम कहेंगे कि यहाँ पे कार्य जो है किया जा रहा है, आप देख सकते हैं डिस्प्लेसमेंट जितना दूर हो जाएगा वो माना जाएगा। तो इस प्रकार हमने देखा कि विज्ञान किन किन हमारे द्वारा किए गए कार्यों को कार्य की श्रेणी में रखता है। हम आप सभी यही सोचते हैं कि हम जो भी कर रहे हैं काम है, हम सोचने को भी एक कार्य मान लेते हैं। विज्ञान क्या कहता है हम चर्चा कर चुके हैं आपसे इस बारे में। तो आइए कुछ एक पहेली हम आपके सामने रखते हैं, यदि आप उन प्रश्नों के उत्तर दे सकने मुझे उम्मीद है कि सक्षम होंगे। पहले वाले चित्र में देखिए एक बच्चा क्या कर रहा है, आप देख रहे हो सोच रहा है, क्या यह कार्य की श्रेणी में आएगा? दूसरा उस चित्र में देखें एक व्यक्ति भारी पत्थर ढकेल रहा है, पत्थर अपने स्थान से मूव नहीं हो पा रहा, हिल नहीं रहा है, क्या यह कार्य की श्रेणी में आता है? आप विचार करें और मुझे उम्मीद है कि दोनों प्रश्नों का उत्तर आप आराम से दे लेंगे। धन्यवाद।